हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Hell-Volhard-Zelinsky reaction, जो कि एक इम्पोर्टेंट reaction है। तो इस reaction के अंदर हम, अ, मान लो हमने कोई कंपाउंड ले लिया है C H three, C H three, C H two, C O H. ये है propanoic acid, meth eth prop, so it is propanoic acid, propanoic acid. Acid के साथ वाला कार्बन अल्फा कार्बन होता है। जब हम इसको हैलोजन से ट्रीट करेंगे in the presence of red red phosphorus, then यहाँ पे अल्फा के पास जो एक हाइड्रोजन है इसकी जगह बोरोन आ जाएगा, ब्रोमीन बी आर ब्रोमीन आ जाएगा और एच बी आर रिलीज हो जाएगा। तो यहाँ पे बनेगा C S three C H B R C O H. तो ये अल्फा पोजीशन थी तो आया alpha bromo propanoic acid. Next, अब अगेन जब इसको हम ब्रो, ब्रोमीन से ट्रीट करेंगे in the presence of phosphorus, then this hydrogen can release H B R निकल जाएगा और ब्रोमीन यहाँ आ जाएगा, तो आएगा C S three C bromine bromine C O O H. और ये बनता है दो अल्फा पोजीशन पे दो bromo bromo alpha alpha di bromo propanoic acid, alpha alpha di bromo propanoic acid बनेगा। तो अब हम देखते हैं इसका Mechanism. इस, इस, इस reaction में जो अल्फा पोजीशन पे कार्बन के पास जो हाइड्रोजन होते हैं वो रिप्लेस होकर पे ब्रोमीन ग्रुप आ जाता है, इसको हम कहते हैं Hell-Volhard-Zelinsky reaction. अब आता है इसका Mechanism. Mechanism, Mechanism देखते हैं क्या होता है। Mechanism में जो सबसे पहले होगा जो फॉस्फोरस होगा, जब हम फर्स्ट स्टेप देखते हैं ट्वाइस ऑफ फॉस्फोरस को जब हम थ्री टाइप्स ऑफ ब्रोमीन से रिएक्ट कराएँगे तो फॉर्म करेगा टू पी बी आर थ्री। ठीक है, फर्स्ट स्टेप ये हो गया। सेकंड स्टेप, अब हम ले लेते हैं एसिड ले लेते हैं कोई, मान लो हमने लिया R C H two C O O H. जब हम थ्री टाइम ऑफ मान लो एसिड है, ये एसिड है C O H group acid C H two और आर, आर में भी आर कुछ भी हो सकता है। जब हम इसको हम पी बी आर थ्री से ट्रीट करेंगे तो यहाँ पे बी आर थ्री है, यहाँ पे ओ एच है, ओ एच भी थ्री टाइम है, यहाँ से ओ एच रिप्लेस हो जाएगा, बी आर आ जाएगा यहाँ पे, तो आएगा three R C H two C O B R plus O H time three time of O H plus एक टाइम ऑफ पी, तो क्या रिलीज होगा, H three P O three release हो जाएगा। तो ये कंपाउंड आ गया हमारे पास। अब देखो इस कंपाउंड को हम ऐसे लिखेंगे R C H H single bond O double bond O bromine group, bromine O, इसको हम ऐसे लिख लेंगे। अब यहाँ पे टोटोमेरिज्म होगा। टोटोमेरिज्म कैसे होता है? Oxygen have two lone pair of electron, ये वाला बॉन्ड इधर को शिफ्ट होगा और ये वाला बॉन्ड ऊपर इलेक्ट्रॉन के पास शिफ्ट हो जाएगा, तो ऑक्सीजन के पास चार्ज आ जाएगा, तो then hydrogen इधर शिफ्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में होगा R C double bond C H double bond O single bond O H bromine, ये होगी इनोल फॉर्म। इनोल फॉर्म यहाँ पे टोटोमेरिज्म हुआ तो ये आई इनोल फॉर्म। नेक्स्ट स्टेप में ये वाला कंपाउंड थर्ड स्टेप होगा। थर्ड स्टेप में यही R C double bond O single bond hydrogen single bond O H B R. अब यहाँ पे ज-, इसको हम ब्रोमीन, ब्रोमीन से रिएक्ट कराएँगे। अब ये ब्रोमीन एस, जो ब्रोमीन ब्रोमीन है, इसको जब हम लुईस एसिड से ट्रीट करेंगे तो इसके ऊपर पार्शियल चार्जेस डेवलप हो जाएँगे। अब देखो क्या होगा, ऑक्सीजन के जो दो इलेक्ट्रॉन हैं ये यहाँ पे अटैक करेंगे, यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्मेशन हुई तो ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ये वाला बॉन्ड इस ब्रोमीन पे अटैक करेगा, ये वाला बॉन्ड इधर को शिफ्ट होगा तो ब्रोमीन नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा। जैसे ही ब्रोमीन नेगेटिव चार्ज होगा तो ये इस एच पॉजिटिव से रिएक्ट करके ब्रोमीन इससे रिएक्ट होके एच बी आर निकल जाएगा, मीन्स एच बी आर तो निकल ही जाएगा। फिर से देखो, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन यहाँ होगी, जैसे ही बॉन्ड यहाँ पे बनेगा ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। जैसे ये बॉन्ड ब्रेक हुआ ये बॉन्ड इस ब्रोमीन के साथ बना लेगा। जब बॉन्ड ब्रोमीन और कार्बन के बीच में बनेगा तो ये बॉन्ड ऑब्वियस से ब्रेक हो जाएगा। ब्रोमीन यहाँ पे नेगेटिवली चार्ज है, ये नेगेटिवली चार्ज ब्रोमीन इस हाइड्रोजन को अटैक करके एच बी आर निकल जाएगा। तो हमारे पास कंपाउंड क्या रह जाएगा, आर सी एच। एक कार्बन ने बॉन्ड बनाया ब्रोमीन के साथ तो आ जाएगा bromine single bond oxygen, sorry यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे कार्बन है, सिंगल बॉन्ड कार्बन, कार्बन और कार्बन ऑक्सीजन ने बॉन्ड इधर शिफ्ट किया तो carbon double bond oxygen and bromine as it is. Next step में हम इसको वाटर से ट्रीट करेंगे। Water means H plus O negative H ion. ये वाला ब्रोमीन इस H negative ion H positive से ट्रीट होके माइनस एच बी आर बन के निकल जाएगा। यहाँ पे ओ नेगेटिव एच यहाँ पे अटैक कर लेगा तो हमारे पास बनेगा क्या, R C B R H C double bond O O H. ये रहा Mechanism हमारा। ये बना अल्फा पोजीशन के ऊपर ब्रोमीन ग्रुप आ गया, इसको हम कहेंगे अल्फा हैलोफॉर्म। हमने स्टार्ट कहाँ से किया था, हमने यहाँ से स्टार्ट किया था, that is यहाँ से स्टार्ट किया था हमने reaction. ये था कार्बोक्सिलिक एसिड, एक तरह से कार्बोक्सिलिक एसिड है, पर यहाँ पे अल्फा पोजीशन पे हाइड्रोजन ग्रुप है, carboxylic acid with alpha hydrogen. और फाइनली हमारे पास फॉर्मेशन क्या हुई, हमारे पास आया कार्बन अल्फा पोजीशन पे, जो कार्बन के पास यहाँ पे ब्रोमीन आ गया, तो यहाँ पे अल्फा पोजीशन पर हैलोजन आया, ये अल्फा हैलोफॉर्म। सो ये है Mechanism of HVZ reaction.